इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाले चौथा टेस्ट मैच में कप्तान रोहित शर्मा अपने टीम में ऐसे खिलाड़ी को शामिल करने जा रहे हैं जो अकेले दम पे ऑस्ट्रेलिया की पुंगी बजा दे सकता है। तो कौन है वो खिलाड़ी, बताएंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चार टेस्ट मैचों की सीरीज अब अपने आखिरी पड़ाव पर पहुंच रही है। अभी तक जो तीन टेस्ट खेले गए हैं उसके पहले दो मैच जीतकर टीम इंडिया ने बढ़त बना ली है, लेकिन तीसरा टेस्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया टीम ने वापसी की और इंदौर में खेले गए तीसरा टेस्ट मैच को नौ विकेट से जीतकर अपने नाम किया। अब सीरीज का आखिरी मैच अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाना है और इसका आगाज 9 मार्च से होने जा रहा है। टीम इंडिया के लिए ये मैच जीतना बहुत जरूरी है। अगर भारतीय टीम ये मैच हारी या ड्रॉ पर समाप्त हुआ तो टीम इंडिया के लिए world test championship के फाइनल में जाने की राह में रोड़ा अटक जाएगा और टीम बाहर भी हो सकती है। चौथे टेस्ट से पहले टीम इंडिया अहमदाबाद में फिर एकत्रित हो रही है और अब रणनीति बनाने का काम शुरू हो गया है। इस बीच खबर आ रही है कि कप्तान रोहित शर्मा ने ऑस्ट्रेलियाइयों को पछाड़ने के लिए एक मास्टर प्लान तैयार कर रहे हैं, जिससे ऑस्ट्रेलियाई टीम को होश उड़ सकते हैं। रोहित शर्मा और कोच राहुल द्रविड़ एक ऐसे खिलाड़ी की प्लेइंग इलेवन में एंट्री करा सकते हैं जो मैच विनर है और कंगारुओं को संकट में डाल सकता है। टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा ने इंदौर टेस्ट में एक दिन पहले जब मीडिया से बात की थी तब इस ओर इशारा किया था कि आखिरी टेस्ट में शार्दुल ठाकुर की वापसी हो सकती है। शार्दुल ठाकुर उस टीम में शामिल किए गए थे जब बीसीसीआई की ओर से पूरी सीजन के लिए टीम का ऐलान किया गया था, लेकिन बीच में उनकी शादी थी, इसलिए वे तीन में से एक भी मैच नहीं खेल पाए थे। लेकिन अब माना जा रहा है कि आखिरी मुकाबले में मोहम्मद सिराज को रेस्ट दिया जा सकता है। वैसे तो मोहम्मद सिराज अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और तीनों मैच खेले हैं, ऐसे में हो सकता है कि उन्हें रेस्ट दिया जा सकता है और उसकी जगह शार्दुल ठाकुर को टीम में शामिल किया जा सकता है।